अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, welcome back to my channel. आज हम बनाएंगे आलू से बहुत ही ज़बरदस्त नाश्ता। ये नाश्ता काफ़ी ज़्यादा टेस्टी बनता है और काफ़ी ज़्यादा क्रिस्पी बनता है, बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स में बनके तैयार हो जाता है। तो चलिए दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट किए हुए बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आलू को अच्छे से बॉईल कर लेना है, छिलके को निकाल देना है। अब इसे हम फोक की हेल्प से अच्छे से मैश कर लेंगे। इसके अंदर गुठलियाँ बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए। अगर आप चाहें मैशर की हेल्प ले सकती हैं या ग्रेटर से ग्रेट कर सकती हैं। अगर आप गर्मा गर्म पे ये प्रोसेस करेंगे तो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा आसान होगा। तो इसे मैंने फोक की हेल्प से अच्छे से मैश कर लिया। इसके अंदर गुठलियाँ बिल्कुल भी नहीं है। टू टीस्पून मैंने डाल दिया है चिली फ्लेक्स। फ्लेवर काफ़ी ज़्यादा अच्छा आता है, स्किप बिल्कुल भी नहीं करिएगा। दो से तीन बारीक चॉप की हुई हरी मिर्च, हाफ टी स्पून मैजिक मसाला। ये मसाला मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया है, अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो प्लीज़ जाके चेकआउट करिएगा, इंशाल्लाह आप सबको बहुत पसंद आएगी। एक चौथाई टीस्पून हल्दी पाउडर, हाफ टी स्पून नमक, हाफ टी स्पून चाट मसाला, हाफ टी स्पून काली मिर्च पाउडर। बहुत ही सिंपल इंग्रेडिएंट्स है जो कि आपकी किचन में आसानी से मिल जाएंगे। फोर टीस्पून चने का बेसन अच्छे से छान के इस्तेमाल करना है। फोर टीस्पून चावल का आटा। अगर आपके पास चावल का आटा नहीं है तो मैं आगे बताऊंगी आपको क्या करना है। तो इस तरीके से अच्छे से मिक्स कर देना है। हमें हल्के हाथों से मिक्स करना है और पानी बिल्कुल भी नहीं ऐड करना है, क्योंकि आलू के अंदर काफ़ी ज़्यादा मॉइस्चर होता है, जिसकी वजह से ये अच्छे से कोट हो जाएगा और एक अच्छी सी स्टफिंग बन जाएगी। तो आप देख सकते हैं मैंने पानी का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं किया है, एक अच्छे से डो बन चुका है। तो ऐसे ही हमें डो चाहिए। तो इस तरीके से मैंने इसे तैयार कर लिया है। बहुत ही सिंपल रेसिपी है, आपके बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है। तो ये देखें, इसे मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। हाथों को वॉश कर लेते हैं। उसके बाद हल्का सा ऑयल लगाएंगे और अच्छे से ग्रीस कर लेंगे। अब इसका हम शेप देंगे। बहुत ही सिंपल तरीका है। सबसे पहले हम बॉल का शेप दे देंगे। थोड़ा थोड़ा सा क्रैक्स आएंगे पर कोई बात नहीं, आप हल्के हल्के हाथों से इसे प्रेस करते हुए बनाइएगा तो अच्छे से सेट हो जाएंगे और क्रैक्स बिल्कुल भी नहीं आते हैं। तो इस तरीके से आप फिंगर की हेल्प से शेप देते हुए आप इसे बना लें। तो जो भी शेप आपको ज़्यादा पसंद हो आप बना सकती हैं। तो मैं इस तरीके से बनाऊंगी। बहुत ही ज़बरदस्त रेसिपी है दोस्तों। वीडियो पसंद आ रही हो तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल पर नए हैं, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, Beal icon को प्रेस कर लीजिए ताकि मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूं आप तक पहुंचे सबसे पहले। तो इस तरीके से मैंने इसका शेप दे दिया। अब इसे हम थोड़े से तिरछा कट करेंगे। ये देखिए, कट का निशान लगाने से ये बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत डिज़ाइन बनके तैयार होती है और ये कुक होने के बाद और भी ज़्यादा खूबसूरत लगती है। तो आप घर पे इतनी मज़ेदार डिज़ाइन बना के तैयार कर सकती हैं। नाश्ता देखने में जितना ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है, खाने में कहीं गुना ज़्यादा टेस्टी है दोस्तों। तो ये देखें, ये नाश्ता अच्छे से तैयार हो चुका है। तो बाकी भी ऐसे ही बना के तैयार कर लेते हैं। एक और मैं बना के दिखा दे रही हूँ। तो अपने मनपसंद का शेप आप दे सकते हैं, जो भी पसंद हो आपको। तो आप देख रहे हैं क्रैक्स बिल्कुल भी नहीं है और क्रैक्स होने नहीं चाहिए, जिससे कि आपका ये नाश्ता अच्छा बनेगा। तो इस तरीके से मैंने इसे सेट कर लिया है। फिंगर से की हेल्प से सेट करेंगे तो अच्छे से सेट हो जाते हैं। तो इसे भी हम नाइफ़ की हेल्प से कट कर लेंगे। तो दोस्तों, आज की वीडियो आपको कैसी लग रही है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और लाइक करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा। लाइक he आप लोग की तरफ से हमारे लिए इनाम होता है और हमें बहुत ही ज़्यादा खुशी मिलती है और इसी से मोटिवेट होकर आप सबके लिए एक अच्छी से अच्छी वीडियो बनाने की कोशिश करते हैं। तो देखिए दोस्तों, बाकी नाश्ते को ऐसे ही बना के तैयार कर लिया है। पीछे साइड जो है सिंपल है, आगे साइड मैंने डिज़ाइन तैयार किया। अगर आप चाहें दोनों साइड डिज़ाइन बना के तैयार कर सकती हैं। तो बाकी के नाश्ते को बना लिया है। तो चलते हैं गैस की तरफ। गैस पे ऑयल गर्म होने के लिए रख दिया था, चूँकि अच्छे से गर्म हो चुका है। गैस का फ्लेम मीडियम करेंगे और वन बाय वन करके सभी नाश्ते को डाल देंगे और इसे क्रिस्पी होने तक के लिए अच्छे से फ्राई करेंगे। हाई फ्लेम पे बिल्कुल भी नहीं करना है, वरना नाश्ता ऊपर से क्रस्प हो जाएगा और अंदर से सौगी रहेगा, खाने में टेस्ट नहीं अच्छा होगा। तो इसलिए आप जब भी कोई चीज़ें फ्राई करें तो उसे मीडियम फ्लेम पे करें, ताकि आपके जो नाश्ते हैं, जो आपकी चीज़ें हैं वो अच्छे से क्रस्प हो सके। तो आप देख रहे हैं काफ़ी ज़्यादा मात्रा में बबल्स आ रहे हैं। ऐसे ही हम आने देंगे, अभी इसे टच नहीं करेंगे। गैस का फ्लेम मीडियम है, आप देख रहे हैं धीरे धीरे करके सारे बबल्स जो है ख़त्म हो गए हैं, यानी ऊपर का हिस्सा जो है अच्छे से फ्राई हो चुका है। अब इसे हम पलट देंगे। तो ये देखें कितना अच्छा कलर आया है। थोड़ी देर के लिए हम इसे और फ्राई करेंगे ताकि इसका कलर और भी अच्छा आए और ये नाश्ता काफ़ी ज़्यादा क्रिस्पी बन सके। तो आप इसे बना के रख सकती हैं, काफ़ी देर के लिए क्रिस्पी रहता है, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता है। या इस तरीके से आप इसकी स्टफिंग बना के स्टोर कर लें और जब भी दिल करे आप निकालें और फ्राई करें और इंजॉय करें। तो ये देखें कलर देख के ही अंदाज़ा लगा सकती हैं नाश्ता कितना ज़बरदस्त बना हुआ है। तो बाकी के नाश्ते को हम ऐसे ही निकाल लेते हैं। तो दोस्तों मेरे चैनल पे बहुत ही सिंपल तरीके से रेसिपी अवेलेबल होती हैं जो कि आपके किचन में, आपके घर में आसानी से मिल जाए। तो इसी से रिलेटेड मैं वीडियो बनाती हूँ। अगर आपको वीडियो पसंद आती हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। तो ये देखिए दोस्तों कितना ज़्यादा क्रिस्पी है।
तो चलिए अब इसे हम कर लेते हैं सर्व। बाकी के नाश्ते को भी ऐसे ही हम निकाल लेते हैं क्योंकि थोड़ी देर बाद मैंने डाला था। तो आप देख रहे हैं मैंने पलट के भी दिखाया है, दोनों साइड से नाश्ता अच्छे से कुक हो चुका है, अच्छे से क्रिस्प हो चुका है। ये देखें तो बाकी के नाश्ते को मैंने निकाल लिया है। दूसरे बैच को भी इसी तरीके से फ्राई कर लेते हैं और उसे भी निकाल लेते हैं। तो आलू से रिलेटेड मेरे चैनल पे बहुत सारी रेसिपीज़ अवेलेबल हैं, तो आप उसे ज़रूर ट्राई करिए। बहुत ही सिंपल सिंपल हैं और बहुत ही हेल्दी तरीके से मैंने बनाना बताया है। अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो प्लीज़ जाके चेकआउट करिएगा और अपना प्यार और सपोर्ट दीजिएगा। जिन लोगों ने अभी तक अपना प्यार और सपोर्ट बनाए रखा है तो मैं उनका तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ। तो प्लीज़ आप लोग भी ऐसे ही प्यार और सपोर्ट बनाए रखें ताकि मैं आप सबके लिए एक अच्छे से अच्छी वीडियो बना सकूँ और आप लोगों के साथ शेयर कर सकूँ। तो लीजिए दोस्तों, झटपट से ये नाश्ता बनके तैयार हो चुका है। मैं इसकी आवाज़ सुनाती हूँ, कितना ज़्यादा क्रिस्पी बना हुआ है। काफ़ी देर हो गई है फिर भी ये नाश्ता काफ़ी ज़्यादा क्रिस्पी बना हुआ है। तो I hope video पसंद आ रही होगी। अगर पसंद आ रही हो तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। आप लोग भी बनाएं, एंजॉय करें। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त, फिर मैं मिलूँगी इंशाअल्लाह ऐसे ही आसान वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।